हाँ हम डाइबिटीज के बारे में आपको बहुत कुछ आपको बता दिया हमने पहले इसके अब हम आपको और जो कुछ बता रहे हैं तो देखिए आजकल हर व्यक्ति जागरुक है और वो क्या परेज रखना है क्या नहीं रखना है वो इस बारे में सब कुछ जानता है तो इ मेटे से बचे हैं गरिष्ट काने से बचे हलका बोजन करें व्यायाम करें मौर्निंग वाग करें जितने आप एक्सर साइज कर सकते हैं करें यह हम पहले भी समझा चुके और भी हम दुबारा फिर रिबिट कर देते हैं और उगते सूर्य को देखना इसके अलावा ओक्षिज का पालन करते हुए और टिंसन चिंता तनाव इन सबसे मुक्ति पाना आपको बहुत जरूरी है कोई भी तरह की दिमाग में टेंसन होते ही ब्लेट पेशर और सुगत दोनों एक साथ बढ़ते हैं जिनको दोनों एक साथ हैं तो देखिए यह एक अच्छी बात नहीं है दोन कंट्रोल में रहनी चाहिए यह बहुत जरूरी है आवशक है और जिनको सिर्फ डाइबेटीज है तो उनके लिए भी परहिज बहुत जरूरी चीज है क्योंकि बहुत सुगर बढ़ने के बाद भी प्रोग्लम आती है और जिनको हाई ब्लेट पैसर ज्यादा और सुगर ज् करें कोई ना कोई भारी तकलिफ हो सकती है और इसका असर किवनी पर और मस्टिक्स के ऊपर पड़ता है एक तो सुगर बढ़ी रहती है उपर से जब ब्लेट पैसर बढ़ जाता है तो शरीर की कोशी काएं उसको संबाल नहीं सकती एसी इस्तिति के अंदर हाट अटेक ब्र लगंते हैं इसके पुम्हर वाले के हाथ की बात है और इसी सिजों पर पर कंट्रोल रखें कि यह दोनों विवारियं एक साथ है CB नहीं सांथ है कि आपको सब तरह से समझाया है कि आप कुल मिला करके तीन चार बातों का पालंग कर लिजिए जिसमें आपकी बीमारी खतम हो जाएगी यह हम आपको बिल्कुल हमारे अन्भों के आदात पर करें इसमें कोई दोराई नहीं है आपको सबसे पहले नमबर वन तनाव मुक्त होना चिंता से बिल्कुल मुक्त होना यह आपके लिए डाइबिटीज वाले पैसेंट के लिए और ब्लेट पैसर वाले दोनों के लिए यह बहुत जरूरी है कबजी नहीं रहने चाहिए यह बहुत जरूरी है इसके अलावा मैं तो आकान से हैं मनुष्य की मैं तो आकान सा इस बारे में डोक्टर कभी ने तो वो समझते हैं ने वो इसमें बताते हैं पठ्टी एस्परदाज जिसको बोलते हैं कि किसी को पड़ुशी की जो दुकान है उसको अधिक कमाई होती है आपके कम होती है इस तरह की बात आप उसको इजी वे में यू ले तो ये दिमाग के अंदर ये चीज शेट नहीं होनी चाहिए कि अपने कारोबार कमजोर चलता है पासवाले का ज्यादा चलता है एसा कभी ना सोचें देखो बगवान सबको डाल रोटी सबको देता है इसकी चिंता नगरे आप अपने प्रेत्न में अपने मेहनत में अपने कार्य में कोई कमी नहीं रख रहे हैं सब कुछ आप कर रहे हैं उसके बावजूद जो फल उस को भूके नहीं सुलाता यह मैं इसलिए कह रहा हूं कि इस तरह की परवर्टी बहुत से मनुश्य के दिमाग में बेड़ जाती है कि मेरा काम कमजोर है पडोसी का ज्यादा है यह एक तरह का विश है विश जहर जो शरीर के अंदर जाकर के मस्तिक से और नाना प्रकार के रोगों को उत्पन करता है जिसमें हाई ब्लेड फेशर हाट की बिमारी डाइग बीटी किद्नी खराब होना कहीं तरह की यह रोग पैदा होते हैं ऐसा सोतने मात्र से और यह दि आपने ऐसा सोत लिया कि भगवान हमको दाल डूटी दे रहा है पास वा और यह बिमारी नलजिक नहीं आएगी अपने थिंकिंग को जहीं बीदी रहा के राम ताहीं बीदी रहिए जिस हाल में वो रखता है उस हाल में रहिए आप अपना करम किजिए फुरुशाट किजिए मैं यह नहीं करता कि आप सोते रहिए आपको खूब काम करना है मैंनत क यह जो देगा वो देगा कभी वो कमी नहीं रखता देने के अंदर आपको लेने के अंदर सर्म आती है वह खूब देता है संटोस होना चाहिए मन में सानती होने चाहिए कोई विमारे नजडिक नहीं आएगी शेंख्णों विमारियां इस तरह की thinking से पेदा होती है यह मनों तीकित से आपको कह सकता है इस बात को आपका प्रिजिशन नहीं कहेगा हां तो जो खास मुद्य की बात पर आते हैं ज्यादा समय आपका बरबाद नहीं करेंगे हम आप सबसे अच्छा है कि डाइबिटीज में देखिए हमन आरिवेदिक दवायां का बहुत इस्तेमाल किया है बसमादी वगएरा नाना परकार के बसंद कुस्मा के रस वगएरा जो 400-500-600 रुपया का एक ग्राम इस तरह की रस औस दियां इतनी मेंगी कि आदमी की एक डोज बनती है 30-40 रुपे की क्या खायेगा क्या निचोडेगा कोई उन्हें प्योटि नहीं वो कोई दवाईयां डाइबिटीज में काम नहीं करती है हाँ सबसे पहले लिखिए आप हम आपको जड़ी बूंटियां और हो में पेतिक की दवाई बताएंगे सबसे पहले जिनको जो डाइबिटीज हमने आपको बताया था बीना सुगर की की डाइबिटी यानि कि बार बार पेसाब जाने की जिनकी परवर्ति है वो व्रद हों या युवा हों और जांत में अगर सुगर नहीं आती है तो दवा लिखिए आप होमियोपेतिक acid force 30 potency acid force 30 potency दिन में 3 बार ये करीब एक मैना आप आराम से लें ये टोनिक भी होगा और आपकी बार बार पेसाब करने की परवर्ति को रोकेगा इसके अलावा अगर आपको सुगर भी है तो उसको भी खतम करेगा no side effect no bad effect ये हुई बात जिनके सुगर नहीं है बार बार जो परशाब करने जाती है तो आईरवेड इसको बहु मुत्र में ही लेता है इसलिए ये बताना ज़रूरी है हालागि ये कोई सब्जेक्ट नहीं है फिर भी ये आवशक है हाँ अब रहा जिनको 140 से 200 तक जो सुगर रहती है उनके लिए वो दवा नोट करें होमेपेतिक की हम दो बार इबिट करेंगे नमबर वन दवा उनके लिए यूरिनम नाइट्रिक्रम 3X इसकी टेबलेट चार चार टेबलेट दिन में चार बार मुह में डालके चूंसनी है कंटिनू कोई समय निश्चित नहीं है मैना चमेना जब तक आपको प्रॉब्लम है एक ये खाने की दवा अब पीने की दवा ल मदर टेंचर 20 बूंद आर्शनिक ब्रोमाइड मदर टेंचर 10 बूंद और शेपा लेंडरा इंडिक का मदर टेंचर 20 बूंद हम एक बार पुनर रिबिट करते हैं खाने के लिए यूरिनियम नाइट्रिक्रम 3X 4 टाइम्स और सीजियम जंबो मदर टेंचर 20 ड्रॉप्स आस ब्रोमाइड मदर टेंचर 10 ड्रॉप्स सेपालेंडरा इंडिका मदर टेंचर 20 ड्रॉप्स ये आदे कप पाने में डालें ये आपकी वन डोज बनी और इसको दिन में 3 या 4 बार आप पियें continue लगातार पियें आपकी diabetes बिल्कूल control में आएगी इसमें कोई दोराई नहीं है ये आप ज़्यादा पावर की डवा ले रहे हैं और आपकी जांस के अंदर diabetes कम होती जाती है तो आप अपने चिकित सक्षे मिल करके वो सकता है वो आपको कहे कि आप एक दिन छोड़के एक दिन गोली लो या आप दो गोली ले रहे हैं तो वो एक करें आपको दवा बंद नहीं करनी है अपनी मर्जी से हाँ अब रहा सवाल जिनको 300-400-500 सुगर ये रहती हैं इंसूलिन का इस्तिमाल करते हैं उनके लिए उपरोख जो मैंने दवाइयां बताई है ये तो ले लेनी है इसके अलावा एक दवाइ और लेनी है वो उपरोख दवाइया नमबर वन युरिनम नाइटे किर उनकर साथ मिला के ली जा सकती है हां लिखिए जिनको सुगर बहुत ज़्यादा है इंसुलिन लेते हैं उनके लिए आप दवा लिखिए इंसुलिन six potency मैं दुबारा बोलता हूँ दवा का नाम है इंसुलिन six potency यह 30 potency नहीं लेंगे यह दिन में च्यार बार लें और उपरोग दवायां होमेपेतिक की वह भी लें और यह भी होमेपेतिक की है आप इंसुलिन के साइड इफेक्ट बेड इफेक्ट नहीं आपकी इंसुलील रोज लेने की आदत से छुट करा मिल जाएगा इस वर चाहेगा तो और आप नॉर्मल इस्तिती में आ जाएंगे और आगे जाके ठीक हो जाएंगे ये आपको होमेपेटिक टीटमेंट अब मैं आपको आईरवेट के आता हूं देखिए आईरवेट के अंदर सबसे जो पहली चीज़े आप एक नुस्का नोट कर लिजिए आप लिखिए ये आमला 50 ग्राम हरेट 50 ग्राम बहेडा 50 ग्राम मेथी का पाउडर 100 ग्राम हल्दी जो अपन गर्में खाते हैं इसका पाउडर 100 ग्राम नेम गिलोग का पाउडर 100 ग्राम गुड्मार मूटी का पाउडर 100 ग्राम पुनर नवा पाउडर 100 ग्राम सतावरी पाउडर 100 ग्राम बील पत्ते जो उनको सूका करके उनका पाउडर 100 ग्राम और विजे सार पाउडर विजे सार एक पेड होता है उसकी जो लखडी होती है उसका पाउडर आपको पंसारी के यहां, इस सारी चीजे पंसारी के यहां, PCV मिल जाएगी, हाँ, विजे सार पाउडर 100 ग्राम, मैं एक बार इसको पुन्ने रिबिट करता हूँ, आउला 50 ग्राम, 150 ग्राम, बहड़ा 50 ग्राम, दानामेती पाउडर 100 ग्राम, हल्दी पाउडर 100 ग्राम, नेम गिलोई 100 ग्राम, गुडमार मुंत्री 100 ग्राम, पुन्ननवा 100 ग्राम, सतावरी पाउडर 100 ग्राम, बील पत्यका पाउडर 100 ग्राम, और विजे सार पाउडर 100 ग्र पड़ी चम्मच यानि की एक तोला तक आप ले सकते हैं सुबह और रात को जहां तक हो दूद्ध के साथ लें यदि दूद्ध नहीं है तो जैसा भी गुनगुना पानी आप आपको जो पानी अच्छा लगे आप इसको दोनों समय ले continue इन होमेटिक दावाओं के साथ में ये चुरन आपको लेना है अब इसे जदा मैं आपको और क्या समझा हूँ ये आपको ये चुरन कहीं बीमारियों से ठीक कर देगा आपके सरीर में कोई बीमारी कोई सरीर में श्रेलिंग सरीर में दर्द आपको कफ रोग इत्यादी कहीं तरे के जो रोग होते हैं त्रिफला इ पूरी लाइव भी ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है देखिए अब समय हो चुका है मैंने आपको यह और समझा दू है एक बार होमेपेटिक दवाईयां लेनी हैं और उनके साथ यह आप आर्वेडिक जड़ी बूटी बेचने वाले की दुकान पर जाकर के यह पाउडर खरी लेकिन यह आपको कहीं रोगों से बचाएगा इसमें कोई दोराई नहीं है इसमें कोई ऐसी वस्तु नहीं है जो हानी करने वाली हो और कोई आपको परहेज जो सिर्फ डायबिटीज का होता है वो आपको परहेज करना है इसके अलवा इमली का परहेज करना है और पेपर मेंट का परहेज करना है इसके अलवा आप सब कुछ खा सकते हैं सबी के अंदर हल्दी ये हेंग डालके आप कभी ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है अब मैं आप से इजालत चाहूँगा आपको यदि और कोई चीज समझ में आए या ना आए आप मुझसे फोन करें आप दुकांदार से मुझको फोन करवा सकते हैं आप अपने डॉक्टर से होमेपेटिक डोक्टर से या होमेपेटिक दुकांदार से डाइरेक्ट मेरी बात करा सकते हैं मैं आपकी सेवागे ले हाजिर हूँ भगवान आपको स्वस्थ रखे तंदुरस्थ रखे इसकी मैं कामना करता हूँ धन्यवाद